एक्स्पोर दे नू नोट इंफिनेक्स ते फ्यूशर इसना हेलो दोस्तों स्वागत करते एक पर फिर से आपके अपने डूप चैनल टेकनिकल समिर दोस्तों यहां पर हम जिस मोबाइल के बारें बात करने वाले हैं इसने ओन लाइन पर काफी ही पापरेटी बटो रखी है दोस्तों अभी फॉन लॉँच नहीं हुए लेकिन इसके आने कभी यह लोग इसका इंडिया में लॉँच होने का वेट कर रहे हैं दोस्तों यहां पर हम बताने वाले यहाँ पर Note 7 और Note 8 की बात की जारी है तो दोस्तों दोनों मोबाइल में ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं होगा Infinix Note 7 और Note 8 दोस्तों दोनों एक साथ लांच हो सकते हैं या दोनों में थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता लोंच में तो हम दोनों का comparison वीडियो यहाँ लेका है आपको Note 8 में कोन से फिचर देखने को मिल सकते है दोस्तों यहां पर आपने Nove 7 की काफी वीडियो देख चुक Chat हो हो गया लेकिन यहाँ पर आज हम बात करने वाले है Note 8 के बारे में दोनों के comparison वीडियो है दोस्तों कौन सा based mobile आपको लिए होने वाला इसके बारे में हम आपको बताईगे दोस्तों यहाँ पर अगर आप चेनल पर नहीं हो तो चेनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को प्रेस कर देजिए ताकि ऐसी upcoming की information आप तक पहुत सके बिना देर करें वीडियो स्टाइट करते हैं दोस्तों सबसे बिले हैं यहाँ पर हम इसके body material और weight के बारे में जानते हैं तो यहाँ जो आपको iNphonics Note 8 में weight देखने को मिल जाता है बैक साइट प्लास्टिक बोडी देखने को मिल जाता दोस्तों यहाँ पर in नोट सेवन में 8.75 mm की थिकनेस देखने को मिल जाती है मोबैल के फाइंट साइट है दोस्तों डिस्पले के बारे में अगर बात करें यहां पर जो आपको यहां डिस्पले नोट 8 में देखने को मिलेगी IPS LCD 6.67 वाटर डॉप नौच के दिस्पले देखने को मिल जाती है इसकिन डिस्पले डिस्पले दोस्तों यहां पर IPS LCD आपको यहां पर इसकिन टाइप देखने को मिल जाती है इसके देखने को मिल जाती है इसी तरफ आपको नोट 7 में 258 पिक्सल डेखने को मिल जाती है दोन्म साइट आपको माउंट एंड फिंगर प्रिंट देखने को मिल जाता है दोस्तों मोबाइल के फ्रेंट साइट जो केमरा देखने को मिल जाता है आपको नोट 8 में 20 मेगा पिक्सल का में केमरा आपको देखने को मिल जाता है और नोट 7 में आपको 16 मेगा पिक्सल का में केमरा आपको देखने को मिल जाता है फ्रेंट साइट में इसी के मोबाइल के बैक साइट आते है दोस्तों आपको नोट 8 में कौड कार के रेर केमरा देखने को मिल सकते है लेकिन अभी यह specify नहीं हुआ है लेकिन अभी हमारा पर जो information नहीं है इसमें आपको ट्रेपर डैर केमरे की बात की गई है जिसमें main camera आपको 64 megapixel का देखने को मिल जाता है 5 megapixel का आपको micro camera और 2 megapixel का depth camera इसी तरह बात करें हम note 7 के तो 48 megapixel का main camera आपको इसमें देखने को मिल जाता है 2 megapixel का depth और 2 megapixel का micro lens camera देखने को मिल जाता है तो दोस्तों यहां थोड़ा बहुत आपको camera में difference देखने को मिल सकता है परफ़मेंस के बात करता है दोस्तों आपको यहां note 8 में काफी अच्छा performance देखने को मिल सकता है android 10 इसमें दे रहा है चिपसे सिस्टम आपको media tech helloica g85 का देखने को मिल सकता है यहां दोस्तों यहां पर काफी अच्छा performance आपको note 8 में देखने को मिल सकता है प्रोसेसर octa core है और बात करें note 7 की तो operating system इसमें भी आपको android 10 देखने को मिल जाता है प्रोसेसर octa core और चिपसे सिस्टम आपको इसमें media tech g70 का देखने को मिलेगा तो मतलब देखा जाए दोस्तों overall थोड़ा बहुत यहां पर performance में difference देखने को मिल सकता है लेकिन यहां gaming के अगर बात करें दोनों gaming के लिए जवर जस मोबाइल है दोस्तों आप इसको प्रेफर कर सकते हैं गेमिंग को लेके चलिए दोस्तों आगे चलते हैं बैटरी के बात करें तो आपको दोनों में 5000 msh की बैटरी देखने को मिल जाती है चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और इस्टोरेज के बारे में जानते हैं तो यहां पर जो note 8 में फर्स्ट वेरेंट ही निकल यह वह 6GB RAM और 64GB इंटर्नल इस्टोरेज पर बेज़़ दोस्तों यहां पर काफी अच्छा है यहां पर आपको इस्टोरेज देखने को इसमें मि करा दोस्तों काफी बढ़ियां यहां पर आपको दोनों में इस्टोरेज देखने को मिल जाता है color warranty note 8 का भी specify नहीं हुआ कि किस कलर में आपको यह देखने को मिलेगा blue green और white तीन कलर अवी लेबल है इन तीन कलर में आपको देखने को मिल सकता है price segment की बात करते हैं दोस्तों काफी बड़े फीचर इंफिनिक्स नॉट 7 में देखने को मिल जाते हैं नॉट 8 के अगर प्राइस सेक्मेंट की बत करें तो यहां 13,990 मतलब 14,000 के अप्रोक्स आपको नॉट 8 में फिचर्स थोड़ा बहुत यहां पर आपको कुछ फिचर्स कम करें कुछ फिचर्स बड़ा है तो काफी अच्छे दोनों में हमें फिचर्स देखने को मिल जाते है सबसे इंपोर्टन आप यह कव लॉंच होगे दोस्तो आपके हाथ में कब तक आएगे तो इसके उपर जो हमारे पास लीक निकल गई है उसके अकोर्ड़िंग जो डेट हमारे पास आई तो दोस्तो यहां पर आभी 11 जुलाई को यह लॉंच नहीं होने वाला है इसके एक्स दोस्तो थोड़ा बहुत डिफ्रेंस लॉंचिंग में हो सकता है लेकिन दोनों हो सकता एक साथ भी लॉंच हो जाए फुल फीचर्स दोनों के मुबाइल बता दिए गया है दोस्तो हमारे को वीडियो कैसे लागी और अगर आप चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक् कर देजिए ताकि ऐसी अपकमिंग स्पॉन की वीडियो आप तक पहुत सेके मिलते हैं नई वीडियो में दोस्तों तब तक करिए बुद्पार